तो भाई हमने आप लोगों से बात करी थी कि अपना एक dogo argentino का पेयर अपने एक भाई ते दिवा के लेकर आऊँगे। तो भाई हम लेके आ चुके हैं उनने अपने घर पे। तो अब हमने मैं वो dogo argentino का पेयर दिखाने वाला हूँ। बस 1 2 3। और राम राम भाई सभी को, स्वागत है आप सभी लोगों का अपने एक नए व्लॉग में। तो गाइज आज जो है हम लेकर आएंगे भाई dogo argentino का पेयर, अपने एक भाई तो दिवा के लेकर आएंगे। और जो dogo argentino का पेयर है वो भाई अपने दोस्त पे है, तो वो देने की कह रहा था, तो अपने भाई तो आज दिला के लावेंगे dogo argentino का पेयर। और भाई मज़ा तो आगे जब आने वाला, जब dogo argentino का पेयर आ जाओगा ना, तब अपनी जिम्मी के साथ में उनका रिएक्शन लेवेंगे, कैसा कुछ रिएक्शन रहेगा, अग्रेशन दिखावें या फिर ना दिखावें। वैसे तो भाई इंसानों के लिए तो वे दोनों फ्रेंडली है, बिल्कुल कोई भी एग्रेसिव नहीं है, दोनों के दोनों में से कोई सा भी एग्रेसिव नहीं है इंसानों के लिए तो। पर भाई डॉग्स के बारे में पता ना है कि डॉग्स के लिए एग्रेसिव है या फिर ना, वो थमने पता लग जाएगा जब वो आ जाएंगे। और भाई जिम्मी के साथ में पूरा प्रॉपर रिएक्शन वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा यूट्यूब चैनल पे, तो थम व्लॉग में बने रहियो। और भाई फिलहाल लेकर चलेंगे अपने भाई ने। और भाई थमने इस व्लॉग में मैं यो भी दिखाने वाला हूँ कि भाई उस dogo argentino का पेयर की क्या कुछ क्वालिटी है, हल्के हैं या फिर तगड़े हैं, वो थमने व्लॉग में पता लग जाएगा। और भाई सुबह का टाइम दिखा दूँ आप लोगों ने, सुबह का टाइम हो रहा है, ये चेक कर लो, 10:07 हो रही हैं। और भाई यो बैठा अपना बादशाह, तो थमने लगे हाथ जिम्मी भी दिखाई दूँ, तो जिम्मी भी अपनी ये खड़ी है गाइस। और जिम्मी की भी आजकल 2-3 दिन से अच्छी प्रॉपर वे में ट्रेनिंग चल रही है, वो आप लोगों ने मैं अगली वीडियो में दिखा दूंगा या फिर इसी वीडियो में दिखा दूंगा। और भाई आज जो है एक बात शेयर करूँगा मैं, अपने जो बादशाह के है ना ईयर में यार कुछ दिक्कत चल रही है। मैंने बादशाह के कानों पे पट्टी लगा रखी थी कान खड़े करने के लिए, तो भाई कान तो खड़े हो गए, कोई दिक्कत नहीं है, पर जो ये राइट साइड वाला ईयर है ना, इसमें भाई एकदम तो मवाद बन गई और एकदम तो बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ गई थी कान में। खैर अभी तो कान ठीक हो गया, मैंने ट्रीटमेंट करा था थोड़ा बहुत। और भाई पता नहीं कैसे क्या इस वाले कान में बहुत ज़्यादा मवाद बन गई थी और बहुत ज़्यादा एकदम से स्वेलिंग आ गई थी। मगर मैं भी डर गया भाई, पता ना क्या होगा क्या नहीं अपने बादशाह के। तो अभी तो खैर ठीक है अपना बादशाह भी। और ये चेक कर लो भाई, बादशाह भी पूरे खेलने के मूड में रहो, कभी भी बादशाह तो मिल लियो, जबकि जब खेलने का मूड हो जाए इसका। तो ये चेक करो भाई, इसकी शैतानी है, चेक करो यार। और भाई थोड़ी बहुत देर में निकलेंगे हम वो dogo argentino का पेयर लेने थी, अपना भाई चलेगा बाइक पर, तो भाई दोनों आओगे ना, गाड़ी लेके जाओगा भाई। और अभी फ़िलहाल उस भाई के घर चलेंगे और फिर सीधा वहीं पे उस dogo argentino का पेयर ने लेने चलेंगे। और हो सका तो भाई वहाँ पे व्लॉग बनाएंगे, अगर वे अपने भाई जो है दोस्त वगैरह अलाउ करेंगे तो वहाँ पे व्लॉग बना लेंगे ना। हमने यहाँ पे लाके व्लॉग शूट कर लेंगे उनका। ठीक है गाइस, तो चलिए चलते हैं बिना किसी देरी के।
1 hour later.
तो भाई हमने आप लोगों से बात करी थी कि अपना एक dogo argentino का पेयर अपने एक भाई ते दिवा के लेकर आऊँगे। तो भाई हम लेके आ चुके हैं उनने अपने घर पे, अपने भाई के घर पे, और वहाँ पे हम वीडियो ना बना पाया क्योंकि भाई एक ही बात अड़ जाना कि सबकी अपनी अपनी प्राइवेसी होवे, तो इसलिए वहाँ पे हमने वीडियो ना बनाई। तो अब हमने मैं वो dogo argentino का पेयर दिखाने वाला हूँ। बस 1 2 3, और ये चेक करो भाई, ये मेल है और ये फीमेल है। क्या हैवी क्वालिटी है भाई। फीमेल तो एक तरह से लगा लो रुकी ना रही बिल्कुल भी। और बिल्कुल ये जो पेयर है dogo argentino का, ये बिल्कुल फ्रेंडली पेयर है भाई। यूँ ना है कि एग्रेसिव है, पाड़न भाजे। ये देख सको, यो भाई अपना नया ओनर है और तो इसने कुछ भी ना कह रही, आराम से खेले कूदे जा रहे हैं दोनों के दोनों, बिल्कुल भी एग्रेसिव नहीं है, बिल्कुल फ्रेंडली है। तो एक बार अच्छे से हमने यो पेयर दिखा दे मैं कर लो भाई, कैसे मस्त तरीके से खेलने लाग रहे दोनों के दोनों, डेजी और शेरा। भाई नाम तो मैं बताना ही भूल गया आप लोगों ने। तो ये जो फीमेल है इसका नाम है डेजी और जो ये मेल है इसका नाम भाई है शेरा। तो आगे आने वाली वीडियोस अपने चैनल पे अपनी जीमी के साथ भाई इनकी भी हो सकती है और काफ़ी मज़ा आने वाला है आगे आने वाली वीडियोस में। तो बने रहना व्लॉग के एंड तक। और क्वालिटी तो आप लोगों ने चेक कर ही ली अपने शेरा और डेजी की। और ये ब्रीड है भाई dogo argentino दोनों ही, और एक मतलब एज भी दोनों की बराबर ही है, दोनों साथ में ही लेके आए थे वो भाई। और हम अभी फ़िलहाल इनको अपने घर पे लेके आ चुके हैं और हमारे पास ही रहेंगे अब, ये कहीं पे भी नहीं जाने वाले और हम ही पालेंगे इनको। तो अपनी जिमी के साथ इनकी भी ट्रेनिंग शुरू कराएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो और भी मज़ा आने वाला है। और अपनी जिमी को एक तरह से लगा लो रनिंग के अंदर पार्टनर मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो जो है वो भाई इतनी थी अपने dogo argentino के शेरा और डेजी के साथ में, और करते हैं इनके साथ ही अपना व्लॉग एंड। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then be safe, bye bye, love you all guys, जय हिंद जय भारत।